नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी लोगों का मैं हेमंत यादव स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों इस वीडियो में हम आपको थोड़ा सा जानकारी देने वाले हैं कि किसानों की जो प्याज किसान हैं उनकी हालत है वो बहुत ही खस्ता हो चुकी है, क्योंकि जो लागत है वो ज़्यादा आती है और जो बचत है वो बहुत ही कम आती है। किसानों से जो सस्ता प्याज ले लेते हैं मंडियों में और फिर जो बिचौलिए व्यापारी वगैरह होते हैं वो अच्छा खासा मुनाफा कमाते हैं। तो आज इसी बारे में मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बता दें, अब की बार जो स्टोरेज का जो प्याज है वो करीब तीस फीसदी प्याज ख़राब हो चुका है और यह बहुत ही बड़ा घाटा है। ऊपर से जो दाम है इस बार रिकॉर्ड तोड़ कमी मानी गई है, देखी गई है। करीब अट्ठारह रुपये प्रति किलोग्राम की लागत आती है प्याज पर और जो प्याज बिक रहा है किसानों का पचास पैसे से लेकर दस रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से बेचने के लिए मजबूर हैं। पिचहत्तर साल हो गए हैं देश को आज़ाद हुए और सरकार कोई पॉलिसी नहीं बना पाई है प्याज के ऊपर अभी तक। तो सरकार को ये करना चाहिए कि वैज्ञानिक तरीके से देखे कि प्याज पर कितनी लागत आती है, उस पर मुनाफा तय करके न्यूनतम दाम कम से कम किसानों को मिलने चाहिए। सोलापुर की अगर मंडी की बात करें, मंगलवेढा मंडी में 22 जुलाई को जो सिर्फ एक सौ उनतालीस रुपये, 22 जुलाई को देखें तो एक सौ उनतालीस क्विंटल प्याज की आवक हुई थी और उसमें जो न्यूनतम भाव था वो सौ रुपये किलो प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। वहीं सोलापुर मंडी की बात करें तो सौ रुपये न्यूनतम बिका है और औसत जो भाव रहा है वो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। तो, तो किसान भाइयों, सरकार का जो ध्यान है सिर्फ प्याज सस्ता करने पर होता है। सरकार को अगर सस्ता प्याज चाहिए तो वो खाद, पानी, बिजली, डीजल, पेस्टिसाइड और माल भाड़ा सब सस्ता करे। किसानों को जब प्याज का दाम 20 से 25 रुपए किलो मिलने लगता है तो उपभोक्ताओं तक पहुंचते पहुंचते उसका दाम 60 से 70 रुपये हो जाता है। ऐसा होते ही सरकार के पेट में दर्द होने लग जाता है और दूसरे देशों से प्याज मंगाना शुरू कर देती है। क्यों? आखिर बाहर से जो महंगा प्याज खरीद के वो दे सकती है, यहाँ किसानों का जो प्याज है वो महंगा थोड़ा सा उचित दाम पर खरीद कर वो नहीं दे सकती। किसानों से सस्ता लेकर उपभोक्ताओं को महंगा बेचने वाला व्यापारियों पर कार्रवाई करने के बजाय सरकार किसानों को तबाह कर देती है। अब सरकार कह रही है कि 2021-22 के दौरान जो प्याज है वो तीन करोड़ सत्रह लाख तीन हज़ार मीट्रिक टन प्याज पैदा होने का अनुमान लगाया है, जो कि पिछले साल से पचास लाख बासठ हज़ार मीट्रिक टन अधिक बताया है। इससे दाम और कम हो सकते हैं। यह आंकड़ा पता नहीं कैसे तैयार करते हैं सरकार। महाराष्ट्र देश का जो सबसे बड़ा प्याज उत्पादक राज्य है, यहाँ देश के कुल उत्पादन का चालीस फीसदी प्याज पैदा होता है। करीब पंद्रह लाख किसान प्याज की खेती से जुड़े हुए हैं, इसलिए किसानों के ऊपर सरकार को ध्यान देना ज़रूरी होगा। इसको थोड़ा सा अगर जो प्याज का टोटल खर्चा निकाल कर उस पर मिनिमम जो भाव है किसानों को देना चाहिए। अगर आप मेरी इस राय से सहमत हैं तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। नमस्कार।